नमस्कार दोस्तों, Target High सभी के एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों एक बार फिर से केंद्र सरकार के द्वारा भर्ती विज्ञापन आ चुका है। इसमें दोस्तों भारत के सभी स्टेट के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब रहने वाली है। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। आप दोस्तों हमारा टेलीग्राम चैनल भी में जुड़ सकते हैं, वहां से आपको ये नोटिफिकेशन का पीडीएफ मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। ये भर्ती विज्ञापन दोस्तों broadcast engineering consultant India limited से जारी किया गया है और इसमें भारत के सभी स्टेट के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। दिल्ली से भर्ती विज्ञापन जारी हुआ है और इसमें दोस्तों आपको posting All India Institute of Ayurveda में, ये इंस्टीट्यूट में आपको पोस्टिंग दी जाएगी। अब हम इसमें बात कर लेते हैं कौन कौन से पोस्ट हैं, क्या क्वालिफिकेशन मांगा है। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये भर्ती विज्ञापन आउटसोर्स बेसिस पे जारी किया गया है। आपको आउटसोर्स बेसिस पे इसमें पोस्टिंग दी जाएगी, परमानेंट जॉब नहीं है ये। तो बात कर लेते हैं पोस्ट की। तो पहला जो पोस्ट है वो ऑप्थेल्मिक टेक्नीशियन या ऑप्टोमेट्रिस्ट के लिए रहने वाला। नंबर ऑफ पोस्ट इसमें एक ही शामिल है और इसमें क्वालिफिकेशन में आपसे बीएससी इन ऑप्थेल्मिक में होना चाहिए। आपके पास सेम फील्ड में दोस्तों डिग्री होना चाहिए या फिर आपके पास ट्वेल्थ पास साइंस सब्जेक्ट से होना चाहिए। साथ में इसी फील्ड में अगर आपके पास डिप्लोमा इन ऑप्टोमेट्री में है तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। और जो कैंडिडेट डिप्लोमा वाले होंगे उनसे थ्री ईयर का एक्सपीरियंस मांगा जा रहा है। इसमें ऑप्थेल्मिक टेक्नीशियन में आपके पास थ्री ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। डिग्री वाले कैंडिडेट से दोस्तों इसमें वन ईयर का एक्सपीरियंस मांगा जा रहा है। सेम फील्ड में आपके पास ये एक्सपीरियंस होना चाहिए। अब बात कर लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट पोस्ट की। तो अगला जो पोस्ट है वो आइडियोलॉजिस्ट के लिए रहने वाला। नंबर ऑफ पोस्ट इसमें भी एक ही शामिल है और इसमें क्वालिफिकेशन में आपके पास टेक्निकल पर्सन होना चाहिए विथ फोर ईयर का ग्रेजुएशन आपके पास सेम फील्ड में दोस्तों ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए और कम से कम आपके पास वन ईयर का एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है सेम फील्ड में। थर्टी फाइव ईयर्स आपको इसमें एज लिमिट दिया जा रहा है। नेक्स्ट जो पोस्ट है दोस्तों वो ओटी टेक्नीशियन के लिए रहने वाला है और इसमें आपके पास ऑपरेशन थिएटर असिस्टेंट का डिग्री होना चाहिए। ओटी टेक्नीशियन में दोस्तों आपके पास डिग्री है, डिप्लोमा है तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। और डिप्लोमा वाले कैंडिडेट के पास फाइव ईयर का एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है, तभी इसमें आप आवेदन कर पाएंगे। जो कैंडिडेट डिप्लोमा वाले होंगे उनतीस हज़ार रुपये दोस्तों आपको इसमें सैलरी दी जाएगी। हम नेक्स्ट पोस्ट की बात करेंगे पंचकर्म टेक्नीशियन के लिए। तो टोटल इसमें दो पोस्ट शामिल है, एक मेल कैंडिडेट के लिए और एक फीमेल कैंडिडेट के लिए। और इसमें क्वालिफिकेशन में दोस्तों आपके पास ट्वेल्थ पास होना चाहिए, साथ में सेम फील्ड में आपके पास डिप्लोमा होना ज़रूरी है। पंचकर्म टेक्नीशियन का आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए। थर्टी फाइव ईयर आपको इसमें एज लिमिट दिया जा रहा है। चौबीस हज़ार रुपये पर मंथ आपको सैलरी दी जाएगी। नेक्स्ट पोस्ट देख लेते हैं दोस्तों। तो ओपीडी अटेंडेंट के लिए रहने वाला नंबर ऑफ पोस्ट एक शामिल है। आपके पास क्वालिफिकेशन में ट्वेल्थ पास या टेंथ पास होना चाहिए। और साथ में दोस्तों सर्टिफिकेट कोर्स हॉस्पिटल सर्विस में आपके पास ये कोर्स कंप्लीट होना चाहिए और आपके पास एक्सपीरियंस भी होना ज़रूरी है सेम फील्ड में। और दोस्तों इसमें आपको एज लिमिट थर्टी फाइव ईयर्स दिया जा रहा है। बात करें दोस्तों इसमें आपको अप्लाई कैसे करना, तो अप्लाई आप ऑनलाइन के माध्यम से कर पाएंगे। इसके ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से। ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है W W dot B E C I L dot com. इसी वेबसाइट के माध्यम से दोस्तों आपको आवेदन करना होगा। और इसका लास्ट डेट जो है आपको मैं बता देता हूँ, लास्ट डेट आप कब तक इसमें आवेदन कर पाएंगे। Last date for submission of application form सोलह आठ दो हज़ार तेईस, सोलह अगस्त तक दोस्तों आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। और सिलेक्शन आपका रिटन एग्ज़ाम या इंटरव्यू के माध्यम से आपका एग्ज़ाम होगा, सॉरी सिलेक्शन होगा। Candidate will be inform by email, telephonic for their skill test या इंटरव्यू या इंटरेक्शन। आपको दोस्तों स्किल टेस्ट या इंटरव्यू के माध्यम से इसमें सिलेक्शन होगा और आपको इन्फॉर्म किया जाएगा ईमेल के द्वारा जो कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड होंगे। इसमें दोस्तों आपको एप्लीकेशन फ़ीस भी पे करना होगा। इसमें आपको बताया जा रहा है कितना कितना आपको एप्लीकेशन फ़ीस पे करना होगा। कैटेगरी वाइज ये दिया है, जनरल के लिए आठ सौ पचासी, ओ बी सी के लिए आठ सौ पचासी, एस सी एस टी के लिए पाँच सौ इकतीस, एक्स सर्विसमैन के लिए आठ सौ पचासी, वुमेन कैंडिडेट के लिए आठ सौ पचासी और ई डब्ल्यू एस के लिए पाँच सौ पैंतीस रुपये आपको इसमें एप्लीकेशन फ़ीस पे करना होगा। और दोस्तों अगर आप एडिशनल पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको अलग से उसके लिए पे करना होगा। जैसे जनरल के लिए पाँच सौ नब्बे, ओ बी सी के लिए पाँच सौ नब्बे, एस सी एस टी के लिए तीन सौ चौवन और एक्स सर्विसमैन के लिए पाँच सौ नब्बे, पाँच सौ नब्बे, ऐसे करके जितने भी आप एडिशनल पोस्ट उसमें ऐड करेंगे अदर, उसमें आपको अदर पेमेंट करना होगा। तो दोस्तों ये पीडीएफ के लिए आप हमसे टेलीग्राम चैनल में जुड़ जाएं, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और जानकारी अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पर नए हैं दोस्तों तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thank you.